इस रिव्यू के स्पॉन्सरर्स हैं आप यानी मेरी ऑडियंस, और मैं किसी ब्रांड का स्पॉन्सर्ड कंटेंट अपने चैनल पे नहीं चलाता क्योंकि मैं अपने रिव्यूज़ के अंदर अच्छी अच्छी बातें बोलने के बजाय अनकंफर्टेबल ट्रूथ ही बोलना पसंद करता हूं। मुझे सपोर्ट करने के लिए प्लीज़ सब्सक्राइब और ज्वाइन करें मेरे चैनल को। चाहे आपका कितना भी बिजी स्केड्यूल हो, लेकिन पार्टी हर कोई करता है और म्यूजिक सुनने का शौक सभी को होता है, और उसके लिए आपको चाहिए होता है एक पार्टी या फिर एक Tower Speaker, और अगर उसमें Karaoke फंक्शन हो तो बस बल्ले ही बल्ले। पर कौन सा Party Speaker बेस्ट है और क्या आपके बजट में एक अच्छा Party Speaker आ सकता है? The answer is yes. Hello दोस्तों, welcome to my channel V M one. मेरा नाम है विनीत और आज मैं आपको बताऊंगा best party speaker from three thousand rupees to thirty thousand rupees. दोस्तों, मैंने इन सभी पार्टी स्पीकर्स को सेम दो सॉन्ग्स चला के टेस्ट किया है अलग अलग शॉप्स पे जाके। इससे मैं इनकी परफॉर्मेंस में फर्क समझ पाया और कुछ स्पीकर्स की सेम प्राइस रेंज होने के बावजूद मैं उनको रैंक कर पाया। आप भी अपने बजट और रिक्वायरमेंट के हिसाब से इन स्पीकर्स में से किसी एक को चुनें। मेरी लिस्ट में नंबर टेन पे आता है ओबेज का एम टी सिक्स हंड्रेड। इस सिंगल Tower Speaker के अंदर आपको दो थ्री इंच के फुल रेंज स्पीकर्स मिलेंगे और एक सिक्स पॉइंट फाइव इंच का सबवूफर मिलेगा। इस Tower Speaker का ऑडियो आउटपुट है थर्टी फाइव वॉट्स। इस Tower Speaker के अंदर आपको कोई बैटरी नहीं मिलती तो आप इसका कॉर्डलेस यूज नहीं कर सकते, लेकिन इस स्पीकर के अंदर आपको Bluetooth, aux, U S B, S D card और एफ एम कनेक्टिविटी मिलेगी और ये Tower Speaker आता है एक रिमोट कंट्रोल के साथ। इस स्पीकर के प्रोज की बात करें तो इस बजट में ये बहुत क्लियर साउंड के साथ आता है और इसकी साउंड प्रोफाइल फ्लैट है। इसके कॉन्स की बात करें तो ये बहुत छोटे रूम्स के लिए सूटेबल है और इसके अंदर आपको बेस कंट्रोल नहीं मिलता, लेकिन इस स्पीकर को आप ले पाएंगे थर्टी फाइव हंड्रेड रुपीज के अंदर। मेरी लिस्ट में नंबर नाइन पे आता है फिलिप्स का eight zero eight five B model. इस सिस्टम के अंदर आपको दो थ्री इंच के स्पीकर्स मिलेंगे और एक सिक्स पॉइंट फाइव इंच का सबवूफर मिलेगा और इसका टोटल आउटपुट है एट्टी वॉट्स। इस सिस्टम में भी आपको बैटरी नहीं मिलती, लेकिन Bluetooth, aux, U S B, F M और एस डी कार्ड कनेक्टिविटी मिलती है एक फुल्ली फंक्शनल रिमोट कंट्रोल के साथ। इस मॉडल के प्रोज की बात करें तो इस सिस्टम की साउंड प्रोफाइल काफी अच्छी है और बैलेंस्ड है। इस सिस्टम को आप एक साउंड बार की तरह भी यूज कर सकते हैं, लेकिन इसके कॉन्स की अगर बात करें तो इसमें डिस्प्ले आपको नहीं मिलेगा और ये एक बहुत छोटे रूम के लिए सूटेबल है। इस सिस्टम को आप ले पाएंगे सिक्स थाउजेंड रुपीज में। मेरी लिस्ट में नंबर एट पे आता है फिलिप्स का nine zero six zero B model. इस ट्विन टावर सिस्टम के अंदर आपको दो थ्री इंच के ट्वीटर्स और दो एट इंच के सबवूफर यूनिट्स मिलते हैं, जिनका टोटल साउंड आउटपुट है सिक्सटी वॉट्स।
इस सिस्टम में भी आपको बैटरी नहीं मिलती, लेकिन ये ब्लूटूथ, यू एस बी, ऑक्स और माइक इनपुट के साथ आता है। जी हाँ, इसके अंदर आपको Karaoke फीचर भी मिलेगा। इस सिस्टम के प्रोज की बात करें तो ये बहुत ही बैलेंस साउंड के साथ आता है और इसके अंदर आपको एक वायरलेस माइक्रोफोन साथ में मिलता है। इस सिस्टम के एक स्पीकर के अंदर आपको एल सी डी डिस्प्ले भी मिलता है। इसके कॉन्स की बात करें तो ये एक मीडियम साइज रूम के लिए ही सफिशिएंट है और इसका वायरलेस माइक बहुत ही लो क्वालिटी का है। इस सिस्टम को आप ले पाएंगे एट थाउजेंड रुपीज में। मेरी लिस्ट में नंबर सेवन पे आता है फेंडा का टी सिक्सटी एक्स मॉडल। इस प्राइस रेंज में ये सबसे ज्यादा पॉपुलर सिस्टम है और ये आता है एट इंच के सबवूफर्स के साथ, चार इंच के स्पीकर्स के साथ और वन इंच के सिल्क डोम ट्वीटर्स के साथ। और इस सिस्टम का टोटल आउटपुट बनता है एक सौ दस वाट्स। इस ट्विन टावर के अंदर आपको कोई बैटरी नहीं मिलती, लेकिन ये सिस्टम आता है ब्लूटूथ, यू एस बी, ऑक्स, N F C और ऑप्टिकल पोर्ट के साथ। साथ में आपको मिलता है Karaoke फीचर। इस सिस्टम के प्रोज की बात करें तो ये बहुत लाउड हैं और एक अच्छी खासी पार्टी आपके घर में आराम से हैंडल कर लेंगे। इस सिस्टम को खरीदने पे आपको एक वायरलेस माइक्रोफोन भी साथ में मिलेगा, लेकिन इसके कॉन्स की बात करें तो ये फुल वॉल्यूम पे थोड़ी डिसॉर्शन देता है। इस सिस्टम को आप ले पाएंगे इलेवन थाउजेंड रुपीज में। मेरी लिस्ट में नंबर सिक्स पे आता है एल जी का आर एल टू। ये एक ट्रॉली स्टाइल party speaker है जो कि आता है सिक्स पॉइंट फाइव इंच के सब वूफर यूनिट के साथ और इसमें आपको मिलते हैं ट्वेंटी एम एम के सिल्क डोम ट्वीटर्स। एल जी के इस मॉडल के अंदर आपको एक इनबिल्ट बैटरी मिलती है जिसकी कैपेसिटी एल जी डिस्क्लोज नहीं करता, लेकिन अगर आप इसको सिक्स आवर्स तक फुल चार्ज कर देंगे तो सेवेंटी परसेंट वॉल्यूम पे प्ले करने पे ये आपको ट्वेल्व our का प्लेबैक टाइम देगा। इस मॉडल के अंदर आपको ब्लूटूथ, यू एस बी और ऑक्स कनेक्टिविटी ऑप्शन मिलेगी एफ एम और Karaoke फीचर के साथ। इसकी stylish portable looks, multi colour L E D और vocal effects karaoke function use करते हुए ये हैं इसके प्रोज। और ये जितना अच्छा साउंड घर के अंदर करता है उतना घर के बाहर नहीं करता, ये हैं इसके कॉन्स। इस सिस्टम को आप ले पाएंगे फोर्टीन थाउजेंड रुपीज में। मेरी लिस्ट में नंबर फाइव पे आता है सोनी का we zero to model. इस सिस्टम के अंदर आपको सेवन इंच का सबवूफर और दो वन पॉइंट फाइव इंच के कोन ट्वीटर्स मिलते हैं जिनका टोटल आउटपुट है अस्सी वाट्स। इस सिस्टम में आपको बैटरी नहीं मिलती, लेकिन ब्लूटूथ, यू एस बी, ऑक्स, guitar और माइक कनेक्टिविटी मिलती है। और ये सिस्टम आता है एक सी डी प्लेयर के साथ। I know C D player is too old और कोई भी अब सीडीज यूज नहीं करता, लेकिन जिनके पास पुरानी सीडीज हैं, this is a delight for them. इस Tower Speaker के प्रोज की बात करें तो इसके अंदर आपको बहुत ही बैलेंस साउंड मिलेगी, ना ज्यादा ओवर पावर्ड बेस और ना ही ज्यादा ट्रेबल। लेकिन इसके अंदर आपको बहुत ज्यादा आउटपुट नहीं मिलेगा जो एक बड़ी पार्टी को हैंडल कर सके, और यही इसका कॉन है। पर यह सिस्टम आप ले पाएंगे फोर्टीन थाउजेंड रुपीज में।
मेरी लिस्ट में नंबर फोर पे आता है पैनासोनिक का हाई-फाई Tower Speaker. ये स्पीकर आता है फाइव इंच के दो सबवूफर्स के साथ और चार वन पॉइंट फाइव इंच के ट्वीटर्स के साथ। इस सिस्टम का टोटल आउटपुट बनता है थ्री हंड्रेड वाट्स। इस Tower Speaker में बैटरी नहीं है, लेकिन ब्लूटूथ, यू एस बी, ऑक्स के अलावा आपको दो गिटार कनेक्टिविटी और एक माइक का स्लॉट भी मिलेगा। इस Tower Speaker के प्रोज की बात करें तो इसके अंदर आपको जबरदस्त बेस देखने को मिलेगी। ये काफी लाउड भी है और एक बड़ी पार्टी को अच्छे से हैंडल कर सकता है। लेकिन इस सिस्टम के कॉन्स की बात करें तो इसके अंदर आपको नेकेड स्पीकर्स मिलेंगे जो कि डैमेज होने का डर बनाए रखते हैं। इस सिस्टम को आप ले सकते हैं फिफ्टीन थाउजेंड रुपीज में। मेरी लिस्ट में नंबर थ्री पे आता है सोनी का P G ten and let me tell you this is the most unique system of this list. ये सिस्टम आता है सेवन इंच के सबवूफर और दो वन पॉइंट फाइव इंच के कोन ट्वीटर्स के साथ और इसका टोटल आउटपुट बनता है सेवेंटी फाइव वाट्स। इस स्पीकर की बैटरी कैपेसिटी तो सोनी नहीं बताता, लेकिन सिक्स आवर्स तक फुल चार्ज करने के बाद आप इसे सेवेंटी परसेंट वॉल्यूम पे टेन टू ट्वेल्व आवर्स तक यूज कर पाएंगे। इसके अलावा Bluetooth, N F C, U S B, F M और माइक कनेक्टिविटी के अलावा आपको गिटार कनेक्टिविटी भी इस सिस्टम में देखने को मिलेगी। इस सिस्टम की साउंड तो जबरदस्त है ही, उसके साथ साथ ये स्प्लैश प्रूफ भी है और इसके टॉप पैनल पे आपको दो कप होल्डर्स भी मिलते हैं और ये ट्राइपॉड कंपैटिबल भी है। यही बनते हैं इसके प्रोज। लेकिन जितना अच्छा ये सिस्टम साउंड करता है घर के अंदर, उतना ये बाहर नहीं करता। ये बनता है इसका कॉन। लेकिन अगर आप इसको घर में यूज करना चाहते हैं तो ये सिस्टम कॉस्ट करता है फिफ्टीन थाउजेंड रुपीज। मेरी लिस्ट में नंबर टू पे आता है जे बी एल का पार्टी बॉक्स वन हंड्रेड। इस Tower Speaker के अंदर आपको दो सबवूफर मिलेंगे फाइव पॉइंट टू फाइव इंच के और दो ट्वीटर्स मिलेंगे टू पॉइंट टू फाइव इंच के और इसका टोटल आउटपुट है वन सिक्सटी वाट्स। इस Tower Speaker के अंदर आपको twenty five hundred M A H की बैटरी मिलेगी, जिसे सेवन आवर्स तक फुल चार्ज करने के बाद सेवेंटी परसेंट वॉल्यूम पे चलाने पे आपको टेन आवर्स का प्लेबैक मिलेगा। इसके अलावा इसके अंदर आपको ब्लूटूथ और यू एस बी कनेक्टिविटी मिलेगी और गिटार और माइक कनेक्टिविटी के साथ। मल्टी कलर एल ई डी वाला ये Tower Speaker ब्लिंक करता है रिदम के साथ और इसकी साउंड आउटपुट का जवाब नहीं। This is a monster in a very small package. और इसके अंदर मैं चाह के भी एक ही कॉन निकाल पाया कि ये स्प्लैश प्रूफ नहीं है। इस सिस्टम को अगर आप लेना चाहें तो ये Tower Speaker आपको कॉस्ट करेगा ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज। मेरी लिस्ट में नंबर वन पे आता है जे बी एल का party box two hundred and this is something that will shake your house. इस स्पीकर के अंदर आपको दो सबवूफर यूनिट्स मिलेंगे सिक्स पॉइंट फाइव इंच के और तीन ट्वीटर्स मिलेंगे टू पॉइंट फाइव इंच के और इसका टोटल आउटपुट है टू फोर्टी वाट्स। इस स्पीकर में बैटरी नहीं है and that is absolutely okay, क्योंकि ये काफी हैवी स्पीकर है और इससे पोर्टेबिलिटी एक्सपेक्ट नहीं करी जा सकती। पर इसके अंदर आपको ब्लूटूथ और यू एस बी के साथ साथ माइक और गिटार कनेक्टिविटी भी मिलती है।
इस स्पीकर के अंदर आपको मल्टी कलर लाइट्स मिलती हैं जो रिदम के साथ ब्लिंक करती हैं और ये इतना पावरफुल साउंड करता है कि एक मीडियम साइज रूम को शेक करके रख दे। मैं ढूंढने पे भी एक कॉन से ज्यादा इसके अंदर नहीं निकाल पाया और वो है कि ये स्प्लैश प्रूफ नहीं है। अगर आपके लिए कॉन कॉन नहीं है तो आप इसे ट्वेंटी एट थाउजेंड रुपीज के अंदर खरीद सकते हैं। I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा और इन सभी स्पीकर्स के डायरेक्ट सेलर लिंक्स मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए हैं। अगर आप उन लिंक्स को यूज करके कुछ भी परचेज करते हैं तो उसमें आपके लिए प्राइस तो सेम रहेगा, लेकिन हो सकता है मुझे कुछ कमीशन मिले जिससे मैं ये चैनल चलाता हूं। अगर आपको ये स्पीकर्स बेटर प्राइस पे कहीं और से मिलते हैं तो आप प्लीज वहीं से लीजिए, लेकिन मुझे जरूर बताइएगा कि आपने अपने लिए कौन सा स्पीकर लिया और आपको ये वीडियो कैसा लगा। और मैं आपको मिलता हूं अपने नेक्स्ट वीडियो में कल। Thank you very much.